Hello friends, welcome to my channel Study 4U. So guys, आज के इस वीडियो में हम लोग देखने वाले हैं जो आपका SSC MTS और हवलदार की जो न्यू वैकेंसी आई है, जिसका एग्ज़ाम आपका अप्रैल 2023 में लिया जाएगा, उसके लिए टॉप मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस को जो है इस वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं। और मैं आपको 100% ये गारंटी देता हूं कि आपके SSC MTS और हवलदार के एग्ज़ाम में इसी प्रकार से जो है प्रश्न पूछे जाएंगे, तो वीडियो को जो है लास्ट तक जरूर देखेगा। और आपसे रिक्वेस्ट करता हूं, अभी तक आपने मेरे चैनल को अगर सब्सक्राइब नहीं किया है तो SSC MTS और हवलदार की संपूर्ण तैयारी करने के लिए जो है चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा। और बगल में ही आपको एक बेल आइकन यानी घंटे का निशान भी दिख रहा होगा, तो आप उसे भी जो है ज़रूर प्रेस कर दीजिएगा। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। आज का जो आपका पहला क्वेश्चन है कि in which year did Telangana become the twenty ninth state of India, यानी तेलंगाना जो है भारत का उनतीसवां राज्य, ये जो है किस वर्ष बना था। तो देखिए मैं आपको बता दूं कि 2 जून 2014 को जो है तेलंगाना आंध्र प्रदेश से अलग होकर जो है ये भारत का उनतीसवां राज्य बन गया था। तो 2014 आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पर है कि which among the following states has the highest representation in the Lok Sabha, यानी निम्नलिखित राज्यों में से जो है किसका लोकसभा में उच्चतम प्रतिनिधित्व है। तो देखिए मैं आपको बता दूं कि लोकसभा की जो सबसे ज़्यादा सीटों की संख्या है ना वो उत्तर प्रदेश राज्य में है। उत्तर प्रदेश में लोकसभा की सीटों की संख्या कितनी है, तो ये आपका 80 है। तमिलनाडु की बात कर ले तो तमिलनाडु में जो लोकसभा सीटों की संख्या है वो आपका 39 है। आंध्र प्रदेश और राजस्थान में लोकसभा सीटों की जो संख्या है ना वो आपका 25 है। तो ये फैक्ट भी आपको ध्यान में रखना है। इसके अलावा लोकसभा में सदन में सदस्यों की जो आपका सबसे ज़्यादा जो संख्या है वो 550 है। तो ये फैक्ट भी आपको ध्यान में रखना है। और देखिए लोकसभा को जो है आपका सदन का निम्न सदन भी कहा जाता है, यानी निचला सदन भी जो है वो कहा जाता है। और राज्यसभा जो होता है वो एक आपका स्थायी सदन होता है। और मैं आपको बता दूं कि लोकसभा का जो कार्यकाल होता है ना ये 5 वर्षों का होता है। और लोकसभा के उम्मीदवार बनने के लिए जो आपका न्यूनतम आयु होना चाहिए वो 25 वर्ष होना चाहिए। इसके अलावा राज्यसभा का सदस्य बनने के लिए जो है आपका न्यूनतम आयु जो है वो 30 वर्ष होना चाहिए। तो ये सारे फैक्ट जो है आपको ध्यान में रखना। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पर है कि in which of the following states is the Phodong monastery situated, यानी जो ये आपका फोडोंग मठ है ना ये किस राज्य में स्थित है। तो देखिए ये जो आपका फोडोंग मठ है ना ये आपका सिक्किम राज्य में स्थित है। तो सिक्किम आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा। एक आपका जो है तवांग मठ के बारे में पूछा जाता है, तो देखिए ये जो आपका तवांग जो मठ है ना ये आपका अरुणाचल प्रदेश राज्य में स्थित है। तो ये फैक्ट भी आपको ध्यान में रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पर है कि which among the following is the oldest mountain hill range in India, यानी निम्नलिखित में से जो है कौन सी भारत की सबसे पुरानी पर्वत पहाड़ी श्रृंखला है? तो देखिए ये जो आपका अरावली की पहाड़ियाँ हैं ना, ये भारत की सबसे पुरानी जो है पर्वत या फिर पहाड़ी श्रृंखला है। तो अरावली की पहाड़ियाँ आपका करेक्ट आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पर है कि who was the prime minister of Britain when British Parliament passed an independence bill for India in July 1947। यानी जुलाई 1947 में जो है ब्रिटिश संसद ने भारत के लिए जो है एक स्वतंत्रता अधिनियम पारित किया था और उस समय जो है ब्रिटेन यानी यूके के प्रधानमंत्री जो है वो कौन थे? तो देखिए जुलाई 1947 में जब ब्रिटिश संसद ने जो है भारत के लिए एक स्वतंत्रता अधिनियम जो है पारित किया था, उस समय जो ब्रिटेन के प्रधानमंत्री थे ना, ये आपके क्लीमेंट एटली थे। तो क्लीमेंट एटली आपका करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पर है कि with which of the following states या फिर union territories is the Dumhal folk dance associated. यानी जो ये आपका दुमहल लोक, अ, लोक जो नृत्य है ना, ये किस राज्य या फिर केंद्र शासित प्रदेश से जो है ये जुड़ा हुआ है? तो देखिए ये जो आपका दुमहल जो लोक नृत्य है ना, ये आपका जम्मू और कश्मीर केंद्र शासित प्रदेश का जो है एक लोक नृत्य है। तो जम्मू और कश्मीर आपका करेक्ट आंसर हो। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पर है कि the earthquake waves are recorded by an instrument is called. यानी भूकंप तरंगों को किस एक उपकरण द्वारा जो है रिकॉर्ड किया जाता है? तो देखिए भूकंप तरंगों को जो है ये सिस्मोग्राफ से जो है वो रिकॉर्ड किया जाता है। तो सिस्मोग्राफ आपका करेक्ट आंसर हो। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पर है कि which among the following financial institutions was nationalised in 1949। यानी 1949 में जो है निम्नलिखित में से किस वित्तीय संस्थान का जो है राष्ट्रीयकरण किया गया था? तो देखिए ये जो आपका आरबीआई है ना, जिसे 1 अप्रैल 1949 को जो है इसका राष्ट्रीयकरण जो है वो किया गया था। तो आरबीआई आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पर है कि which of the following rivers flows into the Bay of Bengal. यानी निम्नलिखित में से कौन सी नदी जो है बंगाल की खाड़ी में बहती है? तो देखिए ये जो आपका बंगाल की खाड़ी में बहता है ना, ये आपका कृष्णा नदी है। तो कृष्णा नदी आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा। इसके अलावा बात कर ले सतलज, रावी, ब्यास, ये सब जो नदियाँ हैं ना, ये आपका अरेबियन सी में जो है ये आपका गिरता है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पर है कि which causative micro organism is responsible for the common cold and influence sorry influenza. यानी सामान्य सर्दी और इन्फ्लुएंजा फ्लू के लिए जो है कौन सा प्रेरक जो है ये सूक्ष्म रूप से जो जीव है ना वो जिम्मेदार होता है। तो देखिए सामान्य सर्दी और इन्फ्लुएंजा यानी फ्लू के लिए जो है ये आपका वायरस जो है वो जिम्मेदार होता है। तो वायरस आपका करेक्ट आंसर हो। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पर है कि which of the following crops is an example of kharif crops. यानी निम्नलिखित में से जो है कौन सी फसल जो है खरीफ फसलों का उदाहरण है। तो देखिए अगर खरीफ के फसलों के उदाहरण की बात कर ले तो आपका धान यानी चावल, मक्का, ज्वार, बाजरा, मूंग, मूंगफली, गन्ना, सोयाबीन, उड़द, तुअर, कुल्थी, जूट, सन, कपास, ये सब जो आपके किसके उदाहरण है? तो ये आपके जो है खरीफ फसलों के उदाहरण। और देखिए आपके ऑप्शन में जो है कॉटन यानी कपास दिया गया है, तो देखिए ये जो आपका कपास है ना ये खरीफ फसलों का उदाहरण है, तो कपास आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पर है कि सांभर झील के बारे में निम्नलिखित में से कौन सा कथन जो है वो सही दिया गया है। तो देखिए ये जो आपका सांभर झील है वो आपका राजस्थान राज्य में स्थित है और it is the largest inland salt lake in India, यानी ये जो है भारत की सबसे बड़ी अंतर्देशीय खारे पानी की झील है। तो ऑप्शन टू जो है आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर। इसके अलावा मैं आपको बता दूं कि चिल्का लेक ये जो आपका उड़ीसा राज्य में है और ये जो आपका चिल्का लेक है ना ये भारत का सबसे खारे पानी की जो है सबसे बड़ी झील है। तो ये फैक्ट भी आपको ध्यान में रखना है क्योंकि ये जो आपका सांभर झील है ना ये सबसे बड़ी अंतर्देशीय खारे पानी की झील है, तो ये फैक्ट आप ध्यान में रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पर है कि भारत के राष्ट्रपति की महाभियोग की प्रक्रिया जो है ये कहाँ से शुरू की जा सकती है। तो देखिए राष्ट्रपति के महाभियोग की जो प्रक्रिया है ना ये संसद के दोनों सदन में जो है वो शुरू किया जा सकता है। तो ऑप्शन फोर आपका करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पर है कि निम्नलिखित में से कौन सी गतिविधियों को जो है अर्थव्यवस्था के द्वितीय क्षेत्र यानी सेकेंडरी सेक्टर में एक भाग के रूप में जो है वो वर्गीकृत किया जा सकता है। तो देखिए सेकेंडरी सेक्टर में जो आपके कौन-कौन से आ जाते हैं, तो फार्म इक्विपमेंट मैन्युफैक्चरिंग यानी फार्म उपकरण विनिर्माण, ये जो आपके सेकेंडरी सेक्टर में आ जाते हैं, तो फार्म उपकरण विनिर्माण आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा। इसके अलावा मैं आपको बता दूं कि आपका जो एग्रीकल्चर यानी जो आपका कृषि है ना ये आपका जो है प्राइमरी सेक्टर यानी जो है प्राथमिक क्षेत्र में आ जाता है। बैंकिंग जो है ये आपका थर्ड टर्शियरी सेक्टर यानी तृतीय क्षेत्र में आ जाता है। तो ये फैक्ट भी आपको ध्यान में रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पर है, on which date international day of biological diversity is celebrated, यानी अंतर्राष्ट्रीय जैव विविधता दिवस जो है ये प्रतिवर्ष किस दिन को मनाया जाता है। तो देखिए अंतर्राष्ट्रीय जैव विविधता की बात कर ले तो ये आपका प्रतिवर्ष ये जो है 22 मई को मनाया जाता है, तो 22 मई आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट आपका यहाँ पर है कि पासी कुंग की ये जो है किस राज्य का एक लोक नृत्य यानी फोक डांस है। तो देखिए ये जो आपका पासी कुंग की है ना ये अरुणाचल प्रदेश राज्य का जो है एक फोक डांस है, तो अरुणाचल प्रदेश आपका करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पर है कि वे who among the following drafted article 375 of the constitution of India, यानी निम्नलिखित में से जो है किसने भारत के संविधान के अनुच्छेद 370 का जो मसौदा है ना वो तैयार किया था। तो देखिए अनुच्छेद 370 का जो मसौदा है ना, ये किसके द्वारा जो है वो तैयार किया गया? तो बहुत सारे बच्चे जो है क्या कर देते हैं कि बी आर अंबेडकर को मार कर आ जाते हैं। तो देखिए मैं आपको बता दूं कि ये जो आपका गलत हो जाएगा। अनुच्छेद 370 का जो मसौदा है ना, ये गोपाल स्वामी अयंगर के द्वारा जो है ये तैयार किया गया था और अनुच्छेद 370 के तहत जो है जम्मू कश्मीर को जो है एक विशेष राज्य का दर्जा दिया गया था, लेकिन 2019 में जो है इसे हटा दिया गया है। मैं आपको पहले ही क्लियर कर दूँ तो गोपाल स्वामी अयंगर आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पर है कि who proposed Wardha scheme, Wardha scheme of basic education, यानी बुनियादी शिक्षा की वर्धा योजना जो है ये किसने जो है वो प्रस्तावित की थी? तो देखिए वर्धा योजना को जो है ये आपका महात्मा गांधी के द्वारा जो है ये प्रस्तावित किया गया था। तो महात्मा गांधी आपका करेक्ट आंसर हो। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पर है कि which is the source of Krishna river, यानी कृष्णा नदी का जो उद्गम स्थल है ना ये कौन सा है? तो देखिए कृष्णा नदी के उद्गम स्थल की बात कर ले तो ये महाबलेश्वर है, तो महाबलेश्वर आपका करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पर है कि who is the first Indian American to become governor of state of USA, यानी यूएसए के जो है गवर्नर बनने वाले पहले भारतीय अमेरिकी कौन है? तो देखिए यूएसए के गवर्नर बनने वाले जो पहले भारतीय अमेरिकी है ना ये आपके कौन है? तो बॉबी जिंदल है। तो बॉबी जिंदल आपका करेक्ट आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पर है कि who is the author of the Ben Hur a tale of the Christ, यानी Ben Hur a tale of the जो क्राइस्ट ये जो पुस्तक है ना इस पुस्तक के लेखक कौन है? तो देखिए इस पुस्तक के जो लेखक है ये आपके कौन है? तो ये आपके ल्यू वैलेंस है। तो ऑप्शन थ्री आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पर है कि which state does not share its boundary with Myanmar, यानी कौन सा राज्य जो है म्यांमार के साथ अपनी सीमा साझा जो है वो नहीं कर। तो देखिए मैं आपको बता दूं कि म्यांमार के साथ भारत के जो है टोटल चार राज्य जो है वो सीमा साझा करते हैं और वो चार राज्य कौन-कौन से हैं? तो पहला आपका अरुणाचल प्रदेश हो गया, सेकंड आपका जो है नागालैंड हो गया, थर्ड आपका जो है मणिपुर हो गया और फोर्थ जो है आपका मिजोरम राज्य हो गया। लेकिन ये जो आपका सिक्किम राज्य है ना ये आपका जो है म्यांमार के साथ सीमा साझा नहीं करता है, तो सिक्किम आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर हो। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पर है कि which article of the constitution deals with the formation of new states, यानी संविधान का कौन सा अनुच्छेद जो है नए राज्यों के गठन से संबंधित है? तो देखिए अनुच्छेद जो आपका तीन है ना ये नए राज्यों के गठन से संबंधित है, तो अनुच्छेद तीन आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा। बात कर ले अनुच्छेद एक के बारे में, तो देखिए अनुच्छेद एक जो है ये संघ का नाम और राज्य क्षेत्र का जो है ये उपबंध करता है।
अनुच्छेद दो की बात कर ले तो ये आपका नए राज्यों का प्रवेश या फिर स्थापना का जो ये आपका उपबंध करता है, तो ये फैक्ट भी आपको ध्यान में रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पर है कि Khuang is a traditional music instrument of which state, यानी जो ये आपका खुंग है ना ये किस राज्य का जो है एक पारंपरिक वाद्य यंत्र है। तो देखिए ये जो आपका खुंग है ना ये आपका मिजोरम राज्य का जो है एक पारंपरिक वाद्य यंत्र है, तो मिजोरम आपका करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पर है कि which of the following is the basic SI unit of thermodynamic temperature, यानी निम्नलिखित में से जो है उष्मागतिक तापक्रम का जो मूल एसआई इकाई जो है वो क्या होता है। तो देखिए ये जो आपका थर्मोडायनेमिक टेम्परेचर का जो एसआई यूनिट होता है ना वो आपका केल्विन होता है, तो केल्विन आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पर है कि which of the following sites of the Indus Valley civilization is not in the bank of river Indus, यानी निम्नलिखित में से जो है सिंधु घाटी सभ्यता का कौन सा स्थल जो है ये सिंधु नदी के तट पर नहीं है। तो देखिए बात कर ले अगर सिंधु घाटी सभ्यता के बारे तो देखिए ये जो आपका रोपड़ है ना ये सिंधु नदी के तट पर स्थित नहीं है, तो रोपड़ आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पर है कि who had proposed the motto of Olympics, यानी ओलंपिक का जो आदर्श वाक्य है ना ये किसने प्रस्तावित किया था। तो देखिए ओलंपिक का जो आदर्श वाक्य है ना ये पियरे डी कुबर्टिन के द्वारा जो है ये आपका प्रस्तावित किया गया था, तो पियरे डी कुबर्टिन आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पर है कि related area of golden revolution is, यानी स्वर्ण क्रांति का जो संबंध है ना ये किस क्षेत्र से है। तो देखिए स्वर्ण क्रांति की बात कर लें तो ये आपके फल के उत्पादन से संबंधित है, तो फल आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा। और आज का जो आपका लास्ट क्वेश्चन है जिसका जवाब जो है आपको कमेंट बॉक्स में देना है कि भारत के संविधान के जो है किस अनुच्छेद में अंतर्राष्ट्रीय शांति और सुरक्षा को जो है पदोन्नति देने पर राज्य नीति के नीति निर्देशक सिद्धांत जो है वो दिए गए हैं। आपके ऑप्शन में है अनुच्छेद इक्यावन, अनुच्छेद 69, अनुच्छेद 62, अनुच्छेद 49। तो अगर आप रियल में तैयारी कर रहे हैं तो आप जो है कमेंट करके जो है जरूर जवाब दीजिएगा। तो अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को जो है लाइक ज़रूर कर दीजिएगा और इसी तरह जेन्युइन कंटेंट पाने के लिए जो है चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक थैंक यू ऑल द।